सो हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग? I hope you are doing well. तो गाइस, इस वीडियो में मैं आपको ए टू जेड YouTube की जो भी फीचर्स हैं, जो भी सेटिंग्स है, वो इस वीडियो में बताने वाली हूँ, जिससे कि आने वाले टाइम पे जो YouTube की एक्सेस होती है वो आप अच्छे तरीके से दे पाएंगे अगर आप इस वीडियो को देखते हैं। और अगर आप एक youtuber हैं तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखना, क्योंकि इस वीडियो में मैं बहुत सारे ऐसे फीचर्स हैं, सेटिंग्स हैं, वो कवर करूँगी, जिससे कि आपको आने वाले टाइम पे काफ़ी हेल्प मिलेगी। सो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं देर ना करते हुए।
सो गाइस, हम आगे अपने स्क्रीन पे, तो आपको YouTube के बारे में जानने के लिए YouTube को ओपन करना होगा। अब इसके बारे में हम डीपली जानेंगे। सो आप देख सकते हैं ये होम है। ओके, जो भी मैं वीडियोस देखना पसंद करती हूँ उसके रिगार्डिंग यहाँ पे सजेशन में आते हैं। कुछ ऐसे भी वीडियोस होते हैं जिन्हें हमने देखा भी नहीं हो और जिनके चैनल को हमने सब्सक्राइब भी नहीं किया, वो यहाँ पे सजेस्ट आते हैं, क्योंकि हम उसी से रिलेटेड देखते हैं तो उसके रिलेटेड यहाँ पे वो वीडियो सजेशन में देखने को मिलते हैं। ओके, अब यहाँ पे शॉर्ट्स, शॉर्ट्स आजकल बहुत ट्रेंड में चल रहा है, इसके बारे में सभी जानते हैं। तो अगर आप एक youtuber हैं तो आप शॉर्ट्स पे ज़रूर काम करिएगा और बहुत से लोग करते भी होंगे, जिससे कि अपने चैनल को ग्रो कर चुके हैं। सो ये जो है प्लस वाला आइकन, ये बेसिकली यूट्यूबर्स के लिए है। जो यूट्यूबर्स हैं वो इसका यूज़ ज़रूर करते हैं। ओके, तो यहाँ से आप देख पाएंगे क्रिएट अ शॉर्ट, यहाँ से हम क्रिएट कर सकते हैं अपने शॉर्ट वीडियोस अपलोड कर सकते हैं, लाइव पे जा सकते हैं। लेकिन जो लाइव पे जाने का प्रोसेस है वो वन के होने के बाद ही हमें एलिजिबल होता है। ओके, तो यहाँ पे लाइव का जो ऑप्शन होगा वो तभी आएगा जब आपके वन के सब्सक्राइबर हो जाते हैं। यहाँ पे क्रिएट अ पोस्ट, वो भी वन के होने के बाद ही आपको ये फीचर मिलता है। ओके, तो यहाँ पे सब्सक्रिप्शन का मतलब ये है कि हमने जिन्हें सब्सक्राइब कर रखा है उनकी वीडियोस जो चल रही हैं, जो अपलोडेड हैं वो आएंगी, और जिन्हें हमने सब्सक्राइब कर रखा है वो यहाँ पे हमें देखने को मिल जाएगा। ओके, मैनेज भी कर सकते हैं, मोस्ट रिलेवेंट न्यू एक्टिविटी और ए टू जेड जितने भी होंगे वो सीरीज़ वाइज में आ जाएंगे यहाँ पे। ओके गाइज, तो इस तरीके से हमने इस सब्सक्रिप्शन के बारे में जाना। लाइब्रेरी में बहुत सारे ऑप्शन होते हैं जिसे हम डीपली में जानेंगे। तो आप देख सकते हैं लाइब्रेरी में क्या होता है कि जो हम अपनी वीडियोस देख चुके होते हैं वो यहाँ पे आती हैं रिसेंट में। ओके, अब यहाँ पे हिस्ट्री का मतलब भी यही है, यहाँ पे पूरी हिस्ट्री आ जाएगी, जितने भी महीने की होंगी वो आपको डाउन में जाने से पता चलेगा।
Your videos, your videos में जो है वो ये होगा कि हमारे जो चैनल है उस पर हमने कितने वीडियोस डाले हैं वो यहाँ पे देखने को मिलेगा। ये वो वही लोग देख पाएंगे जिनके अपने चैनल पे वीडियोस हैं। डाउनलोड्स का आपको बहुत अच्छे से पता होगा। ओके, तो इस तरीके से your movies, इसका कोई ख़ास ज़रूरत नहीं होता। अगर मूवीज़ में इंटरेस्ट है तो आप मूवीज़ को परचेज़ कर सकते हैं। वॉच लेटर में जैसे होता है, कोई वीडियो हमने देखा और उसको वॉच लेटर में सेव कर दिया। मैं आपको एक करके भी दिखा देना चाहती हूँ, जिसे हम एट अ टाइम नहीं देख पाते तो उसे वॉच लेटर में सेव कर देते हैं ताकि हम बाद में देख पाएँ, तो हम अपने लिस्ट में देख पाएंगे इस तरीके से। ओके, अब जैसे कि अगर आप एक youtuber हैं तो आपको प्लेलिस्ट क्रिएट करने की ज़रूरत पड़ती है, तो आप यहाँ से प्लेलिस्ट क्रिएट कर सकते हैं। और यहाँ पे जो लाइक वीडियोस हैं, इसका मतलब ये है कि हमने जितने भी वीडियोस को लाइक कर रखा है वो यहाँ पे शो होंगे। ओके गाइस, और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा यहाँ से। ओके गाइस, अब यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरी जो खुद की प्लेलिस्ट है वो यहाँ पे क्रिएट है। कुछ ऐसे भी हैं जिनको मैंने सेव कर रखा है, कुछ मेरी हैं जो अपने चैनल पे क्रिएट की गई है। ओके गाइस, इस तरीके से तो आप ये प्लेलिस्ट क्रिएट करना जान जाएंगे। सो, हमने इन सभी चीज़ों के बारे में जाना। सो, अब और डीप में जानने के लिए हमें यहाँ पे क्लिक करना होगा प्रोफाइल पे। Then आप देख सकते हैं टर्न ऑन इनकॉग्निटो, इसका ये होता है कि आप कुछ भी देखते हैं तो यहाँ पे हिस्ट्री सेव नहीं होती। ओके गाइज, यहाँ पे आप कुछ भी किसी भी तरीके की वीडियोस देख सकते हैं तो यहाँ पे वो हिस्ट्री सेव नहीं होगी। अब टर्न ऑफ करने के लिए आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे। सो, यहाँ पे है ऐड अकाउंट, हम अपना अकाउंट जो है यहाँ पे ऐड कर सकते हैं और क्रिएट भी कर सकते हैं। ये अलग एक प्रोसेस होता है। यहाँ पे हम अपना डायरेक्ट ईमेल और पासवर्ड डाल के ऐड कर लेंगे जो भी YouTube चैनल ऐड करना चाहते हैं। और यहाँ पे जो क्रिएट अकाउंट है, ये यहाँ पे मतलब है कि आप कोई सा भी गूगल का अकाउंट क्रिएट करते हुए यहाँ पे ऐड हो जाएगा गूगल की तरफ से और YouTube में भी शो होने लगेगा कुछ इस तरीके से। यहाँ पे मेरे दो अकाउंट हैं। ओके, ये जो चैनल है ये ब्रांड अकाउंट है, मैंने ब्रांड अकाउंट पे अपना चैनल क्रिएट किया हुआ है। Your channel में भी वही है, आप अपने हिस्ट्री और सब कुछ देख सकते हैं। ओके गाइस, ये मेरा पुराना चैनल है और ये मेरा सेकंड चैनल है और ये फर्स्ट चैनल है। तो गाइस, इन चैनल्स को आप ज़रूर सपोर्ट करिएगा अगर आपको मेरी दी हुई गई इन्फॉर्मेशन अच्छी लगती है तो। वाई टी स्टूडियो हम डायरेक्ट यहाँ पे क्लिक करके जा सकते हैं। हम देख सकते हैं ये बेसिकली यूट्यूबर्स के लिए होता है।
सो, अब है टाइम वॉच। टाइम वॉच का मतलब ये होता है कि हम जिस भी दिन देखते हैं वीडियोस यहाँ पे वो सेव हो जाती है, उसका डाटा यहाँ पे सेव होता है कि हमने किस दिन कितने घंटे तक की वीडियो देखी। तो आप देख सकते हैं मैंने ट्यूसडे को थ्री आवर तक की वीडियो देखी थी, कुछ इस तरीके से। तो इसका ख़ास ज़रूरत नहीं होता अगर आप सिर्फ YouTube की वीडियोस देखना पसंद करते हैं। ओके, तो वॉच हिस्ट्री में जो भी वीडियोस होंगी वो यहाँ पे आपको देख के पता चल जाएगा। अब यहाँ पे है गेट YouTube प्रीमियम। अगर आप YouTube की कुछ ऐसी सर्विसेज है उसको बाय कर लेते हैं तो आपको एड्स फ्री मिलेंगे, म्यूज़िक फ्री डाउनलोड करने को मिलेंगे, बहुत सी ऐसी चीज़ हैं। अगर आप इस पर जाएंगे तो ये अलग एक चीज़ हो जाता है जिसके बारे में हम देख सकते हैं। एड फ्री बैकग्राउंड प्ले, तो आप वीडियोस को भी ऐसे देख पाएंगे जिसमें कि सिर्फ वीडियोस प्ले होंगी, एड्स नहीं आएंगे। आप डाउनलोड कर सकते हैं। YouTube म्यूज़िक प्रीमियम, आप म्यूज़िक का यूज़ कर सकते हैं बाय करने के बाद। ओके, तो ये कुछ अलग ही है, तो इसके बारे में किसी और दिन हम जानेंगे। अब यहाँ पे है परचेसेस एंड मेंबरशिप, ये कोई ख़ास ज़रूरत नहीं होती इसको जानने के लिए अगर आप एक सिर्फ YouTube की वीडियोस देखना पसंद करते हैं। योर डाटा इन YouTube, ये यहाँ पे डाटा शो कर देगा हिस्ट्री टाइप का। ओके, तो आप वहाँ से भी डायरेक्ट अपनी जो भी हिस्ट्री है वो डिलीट कर देंगे। मैं अब इस वीडियो में बताऊंगी आपको कि किस तरीके से आप अपनी हिस्ट्री डिलीट कर सकते हैं वीडियो की। अब यहाँ पे जो मेन चीज़ है वो है सेटिंग्स। तो यहाँ पे जो जर्नल है इसमें क्या होता है, remind me to take a break, यहाँ पे आप ऑन कर देते हैं तो यहाँ पे अपना आपको टाइम सेट कर देना है कि हम जो वीडियोस देखते हैं उसमें कितने देर में हमें पता चल जाए कि हमने कितने देर तक वीडियो देख लिया और हमें कब ब्रेक लेना है, वो आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। बेड टाइम भी आप सेट कर सकते हैं। डार्क थीम, ये डार्क थीम अगर आपको अच्छा लगता है डार्क थीम में वीडियोस देखना, YouTube चलाना, तो आप डार्क थीम भी कर सकते हैं। और प्लेबैक इन फीड्स, तो इसमें यह है कि आप वाईफाई का यूज़ कर सकते हैं या सिर्फ इसको ऑन रख सकते हैं हमेशा के लिए। तो यहाँ पे मैंने ऑफ कर रखा है। अब यहाँ पे लिखा है डबल टैप टू सीक, जैसे कि हम कोई वीडियोस देखते हैं और उसको आगे हम बढ़ाते हैं या पीछे बढ़ाते हैं तो जब हम अपने स्क्रीन पे टैप करते हैं तो वो उतने ही सेकंड तक आगे जाएगी। ये हम अभी बाद में सीखेंगे जो हम अपनी वीडियो प्ले करके दिखाएंगे। तो गाइस इस तरीके से ये सारे हैं इसके सेटिंग्स, आप इसे अच्छे से जान पाएंगे। तो यहाँ पे जो लोकेशन है वो आप अपना देख सकते हैं, जिस भी कंट्री से आप अपने YouTube की वीडियोस देखते हैं और जो भी आपकी कंट्री है।
अब यहाँ पे जो है रेस्ट्रिकेट मोड, ये होता है कि अगर आपके सामने कोई भी YouTube में सेंसिटिव वीडियो उस तरीके की आती है तो अगर आप इसे ऑन रखते हैं तो प्ले होने से पहले आपसे परमिशन लेगा। ओके, अगर आप उसे अलाउ करते हैं तो आप वो वीडियो देख पाएंगे, अदरवाइज़ नहीं। ओके गाइस, तो इस तरीके से आपने इसके बारे में जाना। डाटा सेविंग, तो गाइस ये फीचर उन लोगों के लिए है जिनको नेटवर्क की इशू होती है, जिनके पास डाटा इस तरीके से होता है जो बार बार इशू क्रिएट करता है नेटवर्क ना होने का, तो आप यहाँ पे एनेबल कर देंगे तो इससे आप अपने नेटवर्क यानी कि डाटा को काफ़ी हद तक बचा पाएंगे। ऑटो प्ले ये है कि आप कोई भी वीडियोस देखते हैं, जैसे सॉन्ग सुनते हैं, तो अगर आप उसे ऑटो प्ले पे रख देंगे तो जो सॉन्ग है वो प्ले होते जाएंगे। अगर आप इसे ऑफ़ कर देते हैं तो जो वीडियो एक बार प्ले कर दी है वो एंड तक ही चलेगी, उसके बाद दूसरी जो वीडियो होती है वो अपने आप नहीं चलेगी। ऑटो प्ले का यही मीनिंग है। वीडियो क्वालिटी प्रेफरेंस, तो अगर आप अपने डाटा बचाना चाहते हैं काफ़ी हद तक तो इसको हाई पिक्चर क्वालिटी ऑटो पे मत रखिएगा, डाटा सेवर पे ऑन रखिएगा। Okay, video quality on wifi auto recommended, तो अगर आपके पास वाईफाई है तो जो वीडियो आप प्ले करेंगे उसकी जो क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी होगी। डाटा सेवर पे अगर आप क्लिक करते हैं तो ये जैसी भी सिचुएशन होगी, अगर आपके पास डाटा है तो उस टाइम वो उस तरीके से वीडियो प्ले होगी, अगर आपके पास वाईफाई है तो वो उस तरीके से प्ले होगी अच्छी क्वालिटी में। ओके, डाउनलोड्स, तो गाइस अगर आपको डाटा सेव करना होता है तो आप लो क्वालिटी रखिएगा, क्योंकि और जो वीडियोस होती है वो इतनी बेकार भी नहीं होती जिसे हम अच्छी तरीके से ना देख पाएँ, तो लो क्वालिटी में भी हम अच्छे तरीके से देख सकते हैं। उसमें ये है कि अगर आप कुछ पढ़ रहे होते हैं तब आपको मीडियम या अच्छी क्वालिटी की रखनी होती है, अदरवाइज़ आपको लो ही रखना है ताकि आप अपने डाटा को सेव कर पाएँ अगर आपके पास वाईफाई नहीं है। अब यहाँ पे जो है डाउनलोड ओवर वाईफाई ओनली, तो आप कोई सी भी वीडियो डाउनलोड करते हैं और इसे अगर आप इनेबल रखते हैं वाईफाई को, तो आपकी वीडियो डाउनलोड अपने आप हो जाएगी जब आप किसी वाईफाई के कांटेक्ट में आते हैं। ये आपके घर में हो सकता है या आप कहीं भी जाते हैं तो वो वीडियो वाईफाई के कांटेक्ट में आने से डाउनलोड अपने आप होने लगेगी। रिकमेंडेड डाउनलोड, तो इसे आप ख़ास तौर से ऑन रख भी सकते हैं और नहीं भी। डाउनलोडिंग हेल्प, तो यहाँ पे आप YouTube की हेल्प में चले जाएंगे। यहाँ पे आप जो भी डाउनलोड करने के रिगार्डिंग क्वेश्चन हैं आप यहाँ पे सर्च करके अपना आंसर पा सकते हैं। डिलीट ऑल डाउनलोड्स, तो आप डाउनलोड जो वीडियो कर रखे हैं अगर आप उसे एक टाइम पे ही डिलीट करना चाहते हैं तो एक ही बार में आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। वो आप सेलेक्ट करके डिलीट करने के बजाय अगर आप ये करते हैं तो काफ़ी जल्द आपका ये डिलीट हो जाएगा। लेकिन डिलीट करने से पहले आप अपने वीडियोस को देख लीजिए कि जो ऐसी वीडियोस हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, आप उसे डिलीट ना कर दें। ओके, तो ये जो मैंने डाउनलोड कर रखा है इसका स्टोरेज इतना है। Okay guys, watch on TV, यहाँ पे आप YouTube जो है वो टीवी पे भी देख सकते हैं। हिस्ट्री एंड प्राइवेसी, तो यहाँ से गाइस आप अपनी जो हिस्ट्री है वो एक ही बार में डिलीट कर सकते हैं। अब कुछ भी हिस्ट्री नहीं बचा होगा अगर आप यहाँ पे क्लिक करते हैं। ओके, पोस्ट वॉच हिस्ट्री, यानी कि अगर आप इसे इनेबल कर देते हैं तो आप कुछ भी देखेंगे तो वो क्या होगा कि वो हिस्ट्री में सेव नहीं होगा। ओके, मैनेज ऑल एक्टिविटी, यहाँ पे आप अपने जो भी वीडियोस देखे गए हैं उसको आप मैनेज कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं। ओके, मैंने डिलीट कर दिया यहाँ पे, इसलिए खाली है, नो एक्टिविटी शो हो रहा है। सो गाइस, इस तरीके से आपने मैनेज ऑल एक्टिविटी समझ लिया। YouTube टर्म्स ऑफ सर्विस, जो इसकी सर्विस है उसके क्या टर्म्स हैं, क्या कंडीशन है, क्या होता है इसमें, ये सब कुछ यहाँ पे दे रखा है। वैसे इसकी खास ज़रूरत उन लोगों के लिए नहीं है जिनको सिर्फ वीडियोस देखना है, जिनको सिर्फ YouTube को एज आ एंटरटेनमेंट के लिए यूज़ करना है। Okay guys, try new features. तो गाइस अगर आप ट्राई करना चाहते हैं फीचर्स को तो आप यहाँ पे साइन अप करके ट्राई कर सकते हैं। ओके, परचेसेस एंड मेंबरशिप जो बता दिया इसकी खास ज़रूरत नहीं है, आप इसे बाय करके इसके कुछ जो फीचर्स हैं उसको लाभ उठा सकते हैं, उसका बेनिफिट ले सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे है आप कुछ भी प्रीमियम होता है उसको बाय करते हैं तो आपको एड फ्री मिलेगा, डाउनलोड कर पाएंगे ये सब। Okay, billing and payments, enable quick purchase, ये भी उसी प्रीमियम से रिलेटेड है। सो गाइस, नोटिफिकेशन का जो मीनिंग है वो आप बहुत अच्छे से जानते हैं। ओके, अब यहाँ पे जो इसके एडवांस फीचर्स हैं, जो भी नोटिफिकेशंस के रिगार्डिंग, वो अब आप जान लीजिए। शेड्यूल, यहाँ पे आप अपना टाइम दे सकते हैं कि किस टाइम आपको सारे वीडियोस के जो नोटिफिकेशन है वो डिलीवर हो। तो मैंने सेवन सिक्स पी एम कर दिया, छः बजे मुझे इसके जितने भी वीडियोस आते हैं उनके वीडियोस के नोटिफिकेशन मुझे देखने को मिल जाएंगे। ओके, तो आप सेटिंग भी कर सकते हैं किस चैनल की क्या सेटिंग्स रखनी है। ओके, इस तरीके से ऑल कर दिया मैंने। रिकमेंडेड वीडियोस, आप उनके भी नोटिफिकेशन पा सकते हैं जिन्हें आप देखते हैं। Okay, activity on my channel, तो गाइस कुछ भी एक्टिविटी होती है तो वो मुझे पता चल जाएगा यहाँ पे। ओके, कमेंट्स का नोटिफिकेशन आएगा अगर मैं यहाँ पे इनेबल रखती हूँ। जैसे कि यहाँ पे मेंशन है, मैं एक youtuber हूँ, मेरे चैनल है, अगर मेरे चैनल को कोई मेंशन करता है एट the rate के साथ तो वो मुझे यहाँ पे शो हो जाएगा। ओके, शेयर कंटेंट, ये मैं अगर एनेबल कर देती हूँ तो क्या होगा कि जो भी मेरे वीडियो को कंटेंट को शेयर करेगा वो मुझे यहाँ पे पता चल जाएगा। कनेक्टेड ऐप्स, इसका भी कोई ख़ास ज़रूरत नहीं। लाइव चैट, ये अगर मैं लाइव करती हूँ और उसमें कोई भी मैसेज आते हैं तो वो होल्ड फॉर रिव्यू होगा, यानी कि अगर वो चैट अच्छा है, मैसेज अच्छा है तो वो ठीक रहेगा, अदरवाइज़ वो रिपोर्ट में चला जाएगा, स्पैम में हो जाएगा। ओके, कैप्शंस, तो गाइस आप जैसे वीडियोस देखते हैं डिफरेंट लैंग्वेज की ऐसी, तो वो आप यहाँ पे अपना ऑन रख सकते हैं। जैसे कि कोई इंग्लिश वीडियो है, उसके इंग्लिश वर्ड्स हैं, मैं उसे Hindi में सुन सकती हूँ और समझ सकती हूँ। ओके, उसका जो साइज़ है वो इस तरीके से हम बड़ा छोटा कर सकते हैं, येलो और ब्लैक। ओके गाइस, इस तरीके से इसके कुछ फीचर्स हैं, एक्सेस आप दे सकते हैं। ओके गाइस, अबाउट हेल्प, आप हेल्प ले सकते हैं YouTube से क्वेश्चन पूछ के। सेंड फीडबैक, यानी कि आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो यहाँ पे आप हेल्प ले पाएंगे। सेंड फीडबैक, जैसे कि आपके YouTube में कोई प्रॉब्लम आती है, वीडियो नहीं चल रहा, कुछ ऐसी प्रॉब्लम जो आपको नहीं समझ आ रही, तो सेंड कर सकते हैं अपनी फीडबैक। YouTube के टर्म्स समझ सकते हैं, गूगल प्राइवेसी पॉलिसी समझ सकते हैं, ओपन सोर्स लाइसेंस, इसकी खास ज़रूरत नहीं है। ऐप जो वर्जन है ये YouTube का, ये इतना है 17.03.35। ओके, YouTube Google company, आप इसके बारे में अच्छे से जान सकते हैं YouTube और जो गूगल है। ओके सो गाइस, अब चलते हैं वीडियोस की जो सेटिंग्स होती हैं, वीडियोस को आप किस तरीके से देख सकते हैं, वीडियो की क्वालिटी किस तरीके से रख सकते हैं, वीडियो को फास्ट किस तरीके से कर सकते हैं, स्लो किस तरीके से कर सकते हैं, अब वो हम अब जानेंगे। जैसे कि यहाँ पे मैंने अपनी वीडियो प्ले की। ओके, अब जैसे कि यहाँ पे है सेटिंग्स, अब आप इसे बड़ा कर सकते हैं इस तरीके से, आप लाइक कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं और सेव भी कर सकते हैं और शेयर कर सकते हैं। अब जो इसकी सेटिंग्स हैं अब वो आप यहाँ पे देख पाएंगे सेटिंग्स पे क्लिक करके। ओके, आप डाटा सेव करना चाहते हैं तो आप डाटा सेव पे क्लिक कर दें। अगर आपको इस वीडियो की क्वालिटी अच्छी देखनी है तो आप जो है क्वालिटी हाई कर दें। ओके, जैसे कि यहाँ कैप्शन है, कैप्शन यहाँ पे ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि मैंने यहाँ पे कैप्शन नहीं दिया हुआ। लो वीडियो आप इसे ऑन कर देते हैं तो गाइस क्या है कि जो वीडियोस एक बार ख़त्म होगी फिर वही दोबारा चलने लगती हैं। रिपोर्ट कर सकते हैं, हेल्प एंड फीडबैक, आप हेल्प ले सकते हैं, फीडबैक दे सकते हैं। प्लेबैक स्पीड, समटाइम्स क्या होता है गाइस, जैसे कि आपको कोई ऐसी वीडियोस देखनी है जो बहुत ही स्लो बोल रहे हैं तो आप उसकी स्पीड को फास्ट कर सकते हैं। कुछ ऐसे वीडियोस जिनकी स्पीड बहुत फास्ट है आप उसे स्लो कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। जैसे कि गाइस यहाँ पे लिखा है more from exclusive techno India, तो गाइस यहाँ पे आप इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन देख सकते हैं। ओके ओके गाइस, आप इसे ऑटो प्ले ऑन रख सकते हैं, यानी कि ये वीडियो ख़त्म होने के बाद इसके सजेशन में कोई सी भी वीडियो, चाहे मेरी वीडियो हो या कोई सी भी दूसरे चैनल की आती है, तो वो अपने आप प्ले होते हुए चले जाएंगे। आप इसे ऑफ रख सकते हैं। ओके, लेकिन अगर आप सॉन्ग सुनते हैं तो आप इसे ऑन कर दीजिएगा, क्योंकि आप जो सॉन्ग सुन रहे हैं वो अगर ऑटो प्ले ऑफ है तो एक बार वो सॉन्ग प्ले होने के बाद बंद हो जाएगा, नेक्स्ट सॉन्ग नहीं आएगा। अगर आप ऑन रखते हैं सॉन्ग प्ले होते हुए चले जाएंगे। आप इसे टीवी में भी देख सकते हैं। ओके, अब जैसे कि वीडियो को छोटा करना है तो आप इस तरीके से क्लिक करके छोटा कर सकते हैं। ओके गाइस, यहाँ से आपको पता है कमेंट करना होता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो आप ज़रूर कमेंट कर दीजिएगा। यहाँ से हम इसके बारे में डिस्क्रिप्शन देख सकते हैं। ओके गाइस, गाइस हम जो सर्च करते हैं उसके बारे में भी अब फ़िल्टर्स हैं, आप किस तरीके से अच्छे तरीके से सर्च कर सकते हैं वो अब मैं आपको बता देना चाहती हूँ। जैसे कि मैंने सपोज़ यहाँ पे सर्च किया, इस तरीके से आप भी कुछ सर्च करते हैं। अब आपको चाहिए लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन, तो आप क्या करेंगे, यहाँ थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, फिल्टर्स पे जाएंगे। ओके गाइस, तो गाइस आप यहाँ पे देख सकते हैं अच्छे तरीके से आप समझ भी जाएंगे। आप व्यू काउंट वाले वीडियोस पे देखेंगे, वीडियो चैनल सेलेक्ट कर लेंगे, एनी टाइम जो भी है आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे सेट कर लीजिएगा। जैसे कि मुझे चाहिए जिसके व्यूज़ ज़्यादा हों। ओके, चैनल का मायने नहीं है, यहाँ पे ऑल कर देते हैं। टाइम हो लास्ट ईयर। ओके, क्योंकि मुझे व्यू काउंट देखना है, अगर सबसे ज़्यादा जिसके व्यूज़ होंगे शायद उसकी वीडियोस काफ़ी अच्छी होगी, काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होगी, इस वजह से मैं यहाँ व्यू काउंट कर रही हूँ ताकि वो मुझे नॉलेज मिल जाए बेस्ट जो मैं देखना चाहती हूँ। ड्यूरेशन कुछ भी हो। ओके, यहाँ पे अप्लाई कर देंगे।
तो यहाँ पे जो hide your chat without achieved, तो इसके सबसे ज़्यादा व्यूज़ हैं। अब ये डाउन जा रहे हैं, इसका मतलब है कि इस वीडियो में कुछ खास है। ओके, तो इस तरीके से आप फ़िल्टर्स का यूज़ करके आप इन्फॉर्मेटिव ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस पा सकते हैं। अगर आपको डाउनलोड करना है क्रिएटिव कॉमन्स वीडियोस तो आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे। ये क्रिएटिव कॉमन पे कर रखा है, आपको मैं इसका लाइसेंस दिखा देना चाहती हूँ, क्रिएटिव कॉमन्स। तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इसका कोई यूजेस नहीं है। बेसिकली आप क्रिएटिव कॉमन्स का तभी यूज़ करेंगे जब आपको कोई स्टेटस की वीडियोस को डाउनलोड करना है। ओके गाइस, गाइस यहाँ पे आप लिखने के बजाय बोल के भी फाइंड कर सकते हैं। तो जैसे इस तरीके से आ गया। ओके गाइस, यहाँ पे आप हेल्प एंड फीडबैक आप दे सकते हैं, जो भी आपको हेल्प लेनी है वो आप ले भी सकते हैं। आप कांटेक्ट कर सकते हैं बाया ईमेल, आपको उसका आंसर मिल जाएगा। सो आई होप कि गाइस ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, कमेंट एंड शेयर ज़रूर करें और साथ में सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली जो भी वीडियोस होंगी उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। सो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।